देश में जारी कोरोना वायरस के कहर के बीच आगरा के क्वारंटाइन सेंटर की चौंका देने वाली तस्वीरें और video सामने आए हैं।
ये है Sharda group institution corona time centre, जहाँ पे आइसोलेट किए गए मरीजों के साथ ये कंडीशन की जा रही है।
वीडियो को देखकर प्रशासन की बद इंतजामी की झलक आपको साफ देखने को मिलेगी।
इन सबको यहाँ पे लाया गया है ये बोलकर कि आपका मेडिकल चेकअप किया जाएगा, बट यहाँ कोई चेकअप किया नहीं जा रहा।
आगरा मथुरा रोड पर बनाए गए इस Quarantine Centre की शर्मनाक वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हो रही है।
इनमें से मैं भी एक हूँ, ज्योति वर्मा।
यहाँ क्वारंटीन किए गए लोगों को जानवरों की तरह सामने से खाना देने का सामान डाला जा रहा है और सोशल डिस्टेंसिंग की धज्जियां उड़ रही है।
मुझे ये कह के यहाँ लाया गया कि आपका एस एन में जाके मेडिकल चेकअप होगा, बट यहाँ पे कोई भी मेरा मेडिकल चेकअप नहीं हो रहा है। यहाँ सब प्रशासन, डॉक्टर सब लापरवाही दिखा रहे हैं अपनी हर एक प्रकार से।
वीडियो में साफ देखा जा सकता है कि क्वारंटाइन सेंटर में पीड़ित खाने और पीने के सामान पर कैसे टूट रहे हैं। पानी की बोतलों और बिस्किट के पैकेटों को दूर से फेंककर उन्हें दिया जा रहा है।
ना यहाँ पे लोगों को प्रॉपर खाने के लिए दिया जा रहा है, ना पीने के लिए दिया जा रहा है। ये है Sharda group institution corona time centre, जहाँ पे आइसोलेट किए गए मरीजों के साथ ये कंडीशन की जा रही है। इन सबको यहाँ पे लाया गया है ये बोलकर कि आपका मेडिकल चेकअप किया जाएगा, बट यहाँ कोई चेकअप किया नहीं जा रहा। इनमें से मैं भी एक हूँ, ज्योति वर्मा। मुझे ये कह के यहाँ लाया गया कि आपका एस एन में जाके मेडिकल चेकअप होगा, बट यहाँ पे कोई भी मेरा मेडिकल चेकअप नहीं हो रहा है। यहाँ सब प्रशासन, डॉक्टर सब लापरवाही दिखा रहे हैं अपनी हर एक प्रकार से। ना यहाँ पे लोगों को प्रॉपर खाने के लिए दिया जा रहा है, ना पीने के लिए दिया जा रहा है।
वीडियो वायरल होने के बाद अब लोग ये सवाल उठा रहे हैं कि इन लोगों को जिला प्रशासन ने कोरोना से इलाज के लिए क्वारंटीन किया था या भूख प्यास से मरने के लिए। आपको बता दें कि आगरा में कोरोना के अब तक तीन सौ इकहत्तर मामले सामने आए हैं। वहीं दुनिया में कोरोना वायरस से अब तक दो लाख छह हज़ार से भी ज़्यादा लोगों की मौत हो चुकी है और उनतीस लाख चौरानवे हज़ार से ज़्यादा लोग संक्रमित हैं। Bureau report, Devbhoomi news.